हेलो एवरीवन, मैं हूं रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi चैनल पर। तो फ्रेंड्स, स्क्रीन पर ये जो हरा लाल पीला पीला रंगीना पानी देख रहे हैं, दरअसल आज इनको यूज करके राइस पेपर के साथ मैं आपको बहुत ही बढ़िया थ्री डी कलरफुल टॉपर्स बनाना सिखाऊंगी, जिन्हें आप बनाकर स्टोर कर सकते हैं, अपने केक को एक डिजाइनर और प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं, मतलब मनचाही डेकोरेशन आप कर सकते हैं। और यही नहीं फ्रेंड्स, आज बिना किसी महंगे tools के घर की रखी चीजों से ही मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन नए डिफरेंट स्टाइल्स के ये राइस पेपर सेल बनाना सिखाऊंगी। बहुत ही मजेदार इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, video है, पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, जब भी आप राइस पेपर के सेल्स या डेकोरेशन के आइटम बना रहे हो, बर्तन कुछ इस तरीके का फैले वाली शेप का लीजिएगा, जैसे कटोरी वगैरह मत लीजिएगा, जो बड़ी थालियां होती हैं या बड़ी प्लेट्स होती हैं आप उन्हें लीजिएगा। और पानी भी आपको बहुत ज्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालिएगा ताकि आपका कलर ज्यादा वेस्ट ना हो और आपका काम झटपट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने तीन बर्तनों में पानी डाला है और अब अपनी चॉइस का जो भी आप लिक्विड हो, जेल हो, पाउडर हो, वो कलर इसमें डाल दीजिए। तो मेरे पास जेल कलर ज्यादा रहते हैं इसलिए मैं वही डाल रही हूँ। एक प्लेट में मैंने ग्रीन डाल दिया है, एक में मैंने रेड डाल दिया और एक में मैंने डाल दिया है येलो, ताकि मैं तीन आपको बढ़िया से ये कलरफुल राइस पेपर के सेल्स बनाकर दिखा सकूं। तो यहाँ पर कलर डालने के बाद ना इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा ताकि कहीं भी कलर क्लॉट के फॉर्म में ना जमे और पानी में बढ़िया से घुल जाए। और जैसा मैंने कहा, इसके लिए आपको कोई जरूरी नहीं है जेल कलर लें, आप लिक्विड पाउडर कलर भी ले सकते हैं। तो पानी देखिए अच्छे से कलर में मिक्स हो गया और जेल कलर थोड़ा सा मुसीबत देते हैं पानी में घुलने के लिए, तो अच्छे से मिक्स करेंगे ना तो ये घुल जाएंगे। अब फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर मेरे पास एक सिलिकॉन का मैट है वो लिया है, बट ये दिखाने के लिए कि ये बिना सिलिकॉन मैट के भी बन जाते हैं, मैंने एक प्लास्टिक का पीस भी रखा है। और अब लिया है मैंने ये राइस पेपर। ये आपको किसी भी बेकरी की जहाँ रॉ मटेरियल का सामान मिलता है ना वह मिल जाएगा। और मैं तो इसका पूरा पैकेट नहीं लेके आई थी, खुला लेकर के आई थी। और एक शायद ये राइस पेपर भैया ने मुझे पाँच या सात रुपए का दिया था, तो मैं चार पांच लेकर के आई थी। और बहुत दिनों से सोच रही थी कि इनसे आपको ये टॉपर्स बनाना सिखाऊंगी, बट टाइम ही नहीं मिल रहा था। आज कोई केक का ऑर्डर नहीं था तो मैंने सोचा आज यही बना देती हूँ और अब जब भी कोई केक आएगा उनमें इन्हें डेकोरेट करके उन्हें दूंगी। तो यहाँ पर मैंने कुछ ऐसे ही शेप्स रैंडम राइस पेपर की सीजर से कट कर ली हैं और अब एक एक करके ना इनको कलर्ड वाले पानी में हम डिप करेंगे। तो देखिए थाली बड़ी लेने से ना क्या होता है, ये आराम से डूब जाते हैं। और यहाँ ना आपको बहुत ध्यान देना है फ्रेंड्स, लगभग 10 से 12 सेकंड के अंदर ना ये सॉफ्ट होना शुरू हो जाते हैं। और एक बार ये बहुत सॉफ्ट हो गए तो जब आप इसे उठाएंगे तो ये टूट जाएंगे। तो लगातार छू छू के देखते रहिएगा कि बहुत सॉफ्ट तो नहीं हो रहे हैं। एकदम डालेंगे तो सॉफ्ट नहीं होगा, बट थोड़ा सा 3-4 सेकंड के बाद जब आप इसको इसमें डिप करके छोड़ देंगे तब ये धीरे धीरे सॉफ्ट होगा। तो यहाँ पर देखिए पीले वाले को मैंने छोड़ दिया था और तब तक मैंने रेड वाले को डिप किया है। अब जब मैं पीले वाले पर आई हूँ तो ये बढ़िया से देखिए कितना सॉफ्ट हो गया। बहुत ही ध्यान से इसे उठाना है और जैसी भी आप शेप चाहते हो वैसे इसे प्लेस कर दीजिए इसी तरीके से, और इसे हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो प्रॉपर शेप जहां आप ऐसी सेट करेंगे ना, बिल्कुल ये वैसे ही ड्राई होगा। तो जितनी देर मैंने येलो पे काम किया, रेड वाला भी उतनी देर में अच्छे से सॉफ्ट हो गया है।
और अब इसको भी उठाऊंगी मैं, और मैंने ना थोड़ी सी ट्रायंगल शेप कट की है सो दैट जो सेल्स बने ना केक पर लगाने के लिए वो थोड़े से इस शेप के बने कि वो सुंदर लगे। पर यहाँ इसको बनाते हुए ना फ्रेंड्स एक मैंने गड़बड़ की थी, अभी वो गड़बड़ क्या थी, कैसे मैंने उसे सुधारी वो भी दिखाऊंगी ताकि आप इससे भी कुछ सीख सकें। तो यहाँ पर रेड वाले को भी मैंने अच्छे से फैला लिया है। फिर मैंने एक और पेपर लिया, उसको ग्रीन कलर के पानी में डिप किया और ये थोड़ा बड़ा पेपर था तो इसको भी मैंने कट कर लिया। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप जेल कलर लेंगे ना तो आपके ये जो सेल्स हैं वो थोड़े डार्क कलर के बनेंगे, यहीं आप लिक्विड डालेंगे तो ये हल्के कलर के बनेंगे। तो चॉइस आपकी है, जैसे भी आपको शेड्स के बनाने हो आप वो कलर चूज कीजिएगा। और जैसा मैंने कहा हल्का हल्का डिप करते रहिए और चेक करते रहिए, बहुत ज्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। और यहाँ पर ग्रीन वाला भी रेडी हो गया है। और फ्रेंड्स ये एक बार चिपक जाते हैं ना तो फिर उनको छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। जैसे अगर इनके ऊपर एक दूसरे के बल पड़ गए तो मुसीबत आ जाती है, बट वो मुसीबत मैंने कैसे डील की वो भी अभी आपको दिखाऊंगी। पहले ये बना लेती हूँ। तो जितने भी छोटे मोटे पीस थे सभी को मैं इसी तरीके से डिप कर करके ना तीन चार ऐसे सेल्स बना लूंगी ताकि आपको मैं एक वैरायटी दिखा सकूं कि देखिए इस तरीके से ये ऐसे बनते हैं। और इसके अलावा मैंने दो और भी टाइप के सेल्स बनाए हैं, तो वीडियो को भी स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पर रेड येलो ग्रीन होने के बाद ना मैंने क्या किया, येलो में ना थोड़ा सा ऑरेंज कलर डाल दिया सो दैट एक नया शेड बन जाए। तो इसी तरीके से आपको भी करना है, बहुत ज्यादा कलर वेस्ट ना हो, कभी भी लाइट में डार्क कलर मिलाकर डिफरेंट डिफरेंट शेड्स के आप ये बना सकते हैं। तो ये रेड वाला भी जब तक रेडी हो गया, ग्रीन भी मेरा रेडी हो रहा है। तो मतलब मैं तीन चार काम एक साथ कर रही हूँ। और ये प्लास्टिक शीट पर मैंने फैलाया है ताकि आपको दिखा सकूं कि भले ही फॉन्डेंट का या आपके पास शीट ना हो तो नॉर्मल घर में जो प्लास्टिक शीट्स होती है ना उन पर भी रखकर आप इन्हें बना सकते हैं। तो ये धीरे धीरे अब मैं स्मच कर रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये चीज कुछ भी नहीं है, मैं चाहती तो पाँच सात मिनट में ये वीडियो बना करके कंप्लीट भी कर सकती थी, बट डिटेल अगर आप इसका देख लेंगे ना तो फिर लाइफ में आपको कभी भी इस तरीके के वीडियोस देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और जितनी भी मैं टिप्स दे रही हूँ ना वो मैं अपने काम करने के दौरान खुद फील कर रही हूँ और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मुझे नहीं लगता अगर आप दस पंद्रह मिनट यहाँ अपना खर्च करते हैं ना तो आपको इतना कुछ सीखने को मिलेगा कि आपको इसकी बारीक से बारीक नॉलेज हो जाएगी। तो देखिए अभी मुझे क्या लगा कि ये बहुत बड़ा हो रहा है तो इसको अगर मैं बाद में तोड़ूंगी तो वो शायद मुझे दिक्कत देगा, हो सकता है कहीं गलत जगह से टूट जाए। तो कैंची से अभी के अभी यहाँ पर ट्रिम कर दीजिए और इसकी प्रॉपर शेप मेंटेन कर लीजिए, क्योंकि सूखने के बाद ये आपको दिक्कत दे सकता है। तो ये देखिए काम करने के दौरान ही मुझे फील हुई जो मैंने आपके साथ फटाफट से इसकी ये ट्रिक शेयर कर दी। तो जब फ्रेंड्स मैंने ये सब फैला लिए, फिर मुझे लगा कि मैं आपको और भी ये राइस पेपर के सेल्स बनाना सिखाती हूँ। तो मैंने एक प्लेट में फिर से पानी डाला है और इसमें मैंने पिंक कलर डाला है, अच्छे से उसको कर लिया है मिक्स। और फिर से मैंने लिक्विड कलर इसमें डाल दिया है क्योंकि वो थोड़ा लाइट शेड आ रहा था और मैं आपको डार्क शेड का कुछ बना के दिखाना चाहती थी। तो अब मैंने लिया है दूसरा राइस पेपर, लेकिन गड़बड़ हो गई, थाली मेरी छोटी पड़ गई। तो फिर से शिफ्ट किया बड़ी थाली में पानी को और इसको मैंने कर दिया डिप।
और मैं आपको ना यहाँ राइस पेपर का बाउल बनाना सिखा रही थी फ्रेंड्स, केक के ऊपर जिसे आप रख करके डेकोरेट कर सकते हैं। तो उसी की कोशिश में ना मैं भूल गई कि मुझे उसके लिए ना ये फॉन्डेंट की शीट्स चाहिए थी और जिसे मैं पहले ही यूज कर चुकी हूँ। तो क्या हुआ, कैसे फिर मैंने उसे ठीक किया, अभी दिखाती हूँ। बट पहले मुझे ध्यान नहीं रहा और मैं देखिए पेपर को अच्छे से सॉफ्ट करने पर लगी थी। और जैसे ही मेरा पेपर ये सॉफ्ट हो गया ना, फिर फटाफट से मैंने घर में रखी एक पानी की बॉटल ली और उसके ऊपर इसको इस तरीके से उल्टा फैला करके मैंने स्प्रेड कर दिया। और जैसे ही मैंने इसके ऊपर इसे स्प्रेड किया, ये एकदम चिपकने लगा। मुझे लगा इसकी शेप तो भाई बाउल की जैसी मुझे चाहिए वैसी नहीं आएगी। फिर क्या था, मुझे चाहिए थी ये फॉन्डेंट की शीट, तो मेरे पास जो सिलिकॉन की शीट रहती है ना, मैंने फटाफट से ये सेल्स उठाए। हालांकि देखिए ये चिपक रहे हैं, ये आपको कभी नहीं करना है। मुझे तो फ्रेंड्स मुसीबत में ये काम करना पड़ा। जहां पर एक बार इन्हें आपने डाल दिया ना, जो शेप आएगी प्रॉपर वहीं आएगी, क्योंकि फिर ना सॉफ्ट होने के बाद ये चिपकते हैं। बट मेरी मजबूरी ये थी कि अगर नहीं उठाती तो मुझे फॉन्डेंट की शीट नहीं मिलती और मेरा काम जो था वो अधूरा रह जाता। तो कैसे तैसे मैंने मैनेज किया है। बट आप हमेशा सतर्कता से काम कीजिएगा और ये वाला काम तो बिल्कुल भी मत कीजिएगा। बट मेरी तो मजबूरी थी। फिर मैंने क्या किया, दूसरी बॉटल ली और इसके ऊपर मैंने ये जो फॉन्डेंट की शीट है ना, इसको इस तरीके से बिछा दिया, सो that ये जो किनारे में सलवट सी आ रही है ना, इसी से मेरे बाउल की शेप आएगी। और जो राइस पेपर हमने पहले बॉटल पे डाला था और उसको मैंने वापस उठाया, बहुत ध्यान से पानी में डिप किया ताकि वो बिल्कुल प्लेन हो जाए, और फिर से बहुत ही ध्यान से मैंने इसके ऊपर इसे फैला दिया। और अब जो मैं शेप चाहती थी ना, वो मुझे मिल जाएगी, ऐसा मुझे अंदाजा हो गया था। और बस अब आपको कुछ नहीं करना है, इसको बढ़िया से फैला देना है इस तरीके से कि हर किनारे पर इस तरीके का एक बल आ जाए। ये देखिए। और अगर आपको लगता है कि शीट ऐसे रह नहीं रही है तो जो कपड़ों पे लगाने वाली क्लिप्स होती है ना, आप उनको इस तरीके से फोल्ड्स पर सेट कर दीजिएगा ताकि इसकी शेप जो है वो मेंटेन रहे। और ये सब जुगाड़ ना फ्रेंड्स हम होम बेकर्स ही निकाल पाते हैं। तो ये देखिए बढ़िया से मैंने फैला दिया है। अब मैंने सोचा कि आपको एक और सेल बनाना सिखाती हूँ, video तो बना ही रही हूँ तो लगातार तीन चीज बता देती हूँ सो that आपको इधर उधर ना भटकना पड़े और आपके पास डिफरेंट टाइप्स के ये सेल्स हो जाए। तो मेरे पास एक राइस पेपर था, मैंने उसे लिया और इसकी मैंने सीजर से ना हार्ट शेप कट कर ली। मैं तो डायरेक्ट कट कर रही हूँ, बट आप पेपर पे कट करके अगर मार्क करके कट करना चाहें तो कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक हार्ट शेप बना ली है और इसको मैं इमेजिनेशन से कट कर रही हूँ, बस ये कोशिश कर रही हूँ कि शेप एक बार पूरी आ जाए। तो यहाँ पर शेप मेरी अच्छी सी आ गई है और जो बचा हुआ राइस पेपर था ना, वो मैंने साइड में अपना स्टोर कर लिया है, सो that कभी दोबारा राइस पेपर सेल बनाना हो, कोई छोटा मोटा डेकोरेशन का आइटम बनाना हो तो मैं उसमें से बना सकूं। और यहाँ पर देखिए हार्ट शेप बन गई है। अब इसको ना मैं रेड कलर के पानी में डिप कर रही हूँ। मेरे पास जो भी ऑरेंज पिंक कलर था ना, सबको मैंने मिक्स कर दिया है, तो एक डार्क रेड शेड आ गई है। और मैंने ना एक टूथपिक भी ले ली है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं अभी इसे स्टैंडिंग थ्री डी topper में बनाने वाली हूँ। तो बढ़िया से पेपर को सॉफ्ट करना है जैसे हमने पहले किया था।
और अब इसको भी स्प्रेड करके अच्छे से फैलाएँगे, लेकिन ये हम रिंकल्स यानी कि सलवटों वाला हार्ट बनाएँगे। तो ये देखिए सिलिकॉन शीट पर मैंने इसे फैला दिया है और अब ना इसका थोड़ा सा साइज छोटा करेंगे ताकि बीच में हमें कुछ सलवटे मिल जाए। ये देखिए अभी तो सलवट एक भी नहीं आई है, बट हम अपने आप इसमें से रिंकल्स इस तरीके से बनाएँगे। और ये जो रिंकल्स सलवटे हम दे रहे हैं ना, ये इतना बढ़िया इफेक्ट देगा ना फाइनल लुक जब इसकी तैयार होगी। ये देखिए प्रॉपर शेप भी आप मेंटेन करके रखिएगा हार्ट की। और अब जो इसका किनारे वाला पार्ट है ना, जो कॉनिकल पार्ट है, वहां पर एक टूथपिक हम इसी के साथ अटैच कर देंगे ताकि जब ये ड्राई हो तो टूथपिक इसके संग जुड़ जाए और फिर हम इसे किसी भी केक पर लगा सके, क्योंकि बाद में आप लगा नहीं पाएंगे जब ये हार्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर इसको फिक्स करने के लिए मैंने एक छोटा सा पीस और लिया है राइस पेपर का, और उसको पानी में डिप करके सॉफ्ट करके ना मैं इसके नीचे थोड़ी सी डबलिंग कर दूंगी सो that यहाँ इसकी मजबूती आ जाए। और बस फ्रेंड्स, इनको ड्राई करने के लिए आपको अपने रूम में फैन चला करके लगभग 10 से 12 घंटे के लिए छोड़ देना है और कुछ भी नहीं करना, ना धूप में सुखाना। जहां पर ये काम हो रहा है देखिए मैं इसे ऐसे ही छोड़ दूंगी और क्लिप्स लगा करके जो मैंने बॉटल पे रखा है वो भी मैंने ऐसे ही रख दिया है और फैन मेरा चल रहा है लगातार, पूरी रात चलता रहा और मेरे ये बढ़िया से ड्राई हो गए। अभी एक एक करके इनको निकाल के भी आपको दिखाऊंगी और फिर इनको हम थोड़ी सी फैंसी लुक भी देंगे। तो बढ़िया से ड्राई जब ये हो जाएंगे ना तो ये खुद ब खुद अपना जो नीचे का बेस है वो छोड़ देंगे। ये देखिए मैंने जरा सी शीट घुमाई और ये निकल करके हाथ में आ गया। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपको ना उखाड़ने की जरूरत है, बढ़िया से ड्राई कीजिए, अपने आप ये निकल आएंगे। और गर्मियों में तो ये काम झटपट हो जाता है। तो देखिए ग्रीन, येलो, रेड कलर के आ गए हैं। ऐसे ही मेरा ये जो ऑरेंज कलर का है वो भी मैं निकाल लेती हूँ। और जो मैंने प्लास्टिक शीट पर रखा था ना उसको भी आपको इजिली निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है कि ये सिलिकॉन शीट पर ही बनता है, बट बॉटल वाले में मुझे फॉन्डेंट शीट चाहिए थी क्योंकि उसकी डिजाइनिंग मुझे करनी थी, इसलिए मुझे उसकी रिक्वायरमेंट पड़ी। अदरवाइज आप किसी भी प्लास्टिक शीट पे बना सकते हैं। ये हार्ट वाला देखिए कितना प्यारा, कितना सुंदर topper बना है। और आपको इनमें से स्पेशली कौन सा topper सुंदर लगा वो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा जरूर। और ये आप बॉटल वाला भी रिमूव करते हैं, धीरे धीरे पहले क्लिप्स हटाएंगे और अब धीरे से इस शीट को उठा लेंगे। और ये चेक जरूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स कि बढ़िया से ड्राई हुआ है या नहीं। अगर लगता है कि ड्राई नहीं है तो एक दो घंटा और छोड़ दीजिएगा, बट ड्राई अच्छे से आपको करना है। और धीरे से देखिए मैंने इसे बॉटल पे से उठा लिया है और अब बॉटल को साइड में मैं रख देती हूँ, कहीं यही पलट गई तो लेने के देने पड़ जाएंगे। और धीरे धीरे इस फॉन्डेंट शीट को ना इसके अंदर से हम छुड़ाएंगे। और ये काम आपको बहुत ही नाजुकता से, बहुत ही हल्के हाथों से करना है, क्योंकि राइस पेपर है, एकदम चटक गया, टूट गया तो आपकी सारी मेहनत फिर एक दिन की बर्बाद हो जाएगी। तो धीरे धीरे देखिए मैं निकाल रही हूँ और ये निकल भी रहा है, ऐसी कोई हमें खींचातानी करने की जरूरत नहीं। और देखिए कितनी प्यारी बाउल शेप का ये हमारा राइस पेपर का ये बाउल बना है। तो सारे ही सेल्स हमारे बन गए हैं। इनको आप ऐसे भी अपने केक पर लगा सकते हैं, बट थोड़ा सा इन्हें डिजाइनर लुक में चेंज करेंगे तो वो और भी ज्यादा सुंदर लगेगा। और उनको आप कैसे कर सकते हैं वो भी अभी video में आपको दिखाती हूँ।
तो एक एक करके फ्रेंड्स इनको मैंने साइड में रख दिया है और एक बाउल में मैंने लिया है गोल्डन लस्टर डस्ट। आप सिल्वर कलर भी ले सकते हैं, बट इस तरीके की डेकोरेशन में गोल्डन कलर ज्यादा मुझे अच्छा लगता है। तो लगभग वन फोर टी स्पून मैंने ली है गोल्डन लस्टर डस्ट, उसमें तीन चार ड्रॉप आप डाल दीजिए रिफाइंड ऑयल। आपके पास इवापोरेक्स है तो आप वो भी डाल सकते हैं, बट मेरे पास वो इस समय नहीं है तो मैंने ऑयल डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे किसी भी ब्रश की मदद से। ये मेरे कुछ ब्रशेज मैं केक वगैरह के लिए अलग रखती हूँ, जिसमें मैं फॉन्डेंट का डेकोरेशन वगैरह करती हूँ। और अब जो ये हार्ट शेप वाला है ना, पहले इसको डेकोरेट करके दिखाती हूँ। तो जो इसकी हमने सलवटें बनाई थी ना फ्रेंड्स, उनके केवल ऊपर हम ये गोल्डन पेंट इस तरीके से लाइंस के फॉर्म में लगाएंगे और देखिएगा कितना बढ़िया गजब का इफेक्ट आएगा जब ये पूरा रेडी हो जाएगा। और मान लीजिए कोई एनिवर्सरी का केक आपके पास आया है और आप इसे दो तीन हार्ट्स उसके ऊपर लगा दें तो केक की क्या लुक होगी उसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरा तो ये हार्ट रेडी हो गया और सबसे प्यारा मुझे यही लगा। आप देख सकते हैं कितना प्यारा थ्री डी लुक दे रहा है, ये देखिए। और थोड़ा सा मैंने नीचे की तरफ भी लगा दिया है सो that ये पता ही ना लगे कि यहाँ टूथपिक हमने इसके संग अटैच की है। तो ये देखिए आप पीछे की साइड पे भी लगा सकते हैं, बट मैंने आगे की साइड पर ही लगाया है। तो ट्राई जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स, पांच रुपए में ये बन जाएगा। राइस पेपर पांच रुपए का एक आता है और उससे ये हार्ट बना सकते हैं आप, और बचे हुए पीस से छोटे छोटे हार्ट भी बना सकते हैं। तो अब मैं ये जो लंबे वाले इनको भी पेंट कर देती हूँ और इनको ना मैं थोड़ा सा किनारे पर ही पेंट करूंगी और बीच में जो सलवट आई है ना बस वहीं लगाऊंगी। वैसे तो सलवटें पर बहुत अच्छी आ सकती थी, बट मेरी शिफ्टिंग की वजह से वो सारी सलवटें मैंने खराब कर दी, बट आप ये वाली गलती मत कीजिएगा। और ये देखिए मैंने इनके ऊपर भी जहां जहां मुझे लग रहा है ना उभरा हुआ पार्ट, वहां पर मैंने इसे लगा दिया है। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है कि परफेक्शन से हर काम हमारा भी बन जाए, मेरे से तो कोई गलती होती है, कोई फेल रेसिपी होती है तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि कहीं इससे आपको हिंट मिल जाए कि भाई ये वाली गलती नहीं करनी है। मेरा तो सामान उस समय वेस्ट हुआ हुआ ही, बट उस सामान वेस्ट से आपको अगर कुछ जानकारी मिल जाती है, आप कुछ अच्छा सा सीख पाते हैं ताकि और बर्बादी ना हो किसी की, तो मुझे इसको शेयर करने में कोई शर्म नहीं है, कोई हिचकिचाहट नहीं है। बल्कि मेरी तो ये सोच है कि अगर मेरी गलती से कोई कुछ सीख लेता है तो वो गलती हमें हमेशा अपनी दिखानी चाहिए, ना कि उसको छुपा करके या उसे चेंज करके कुछ अलग करके दिखाना चाहिए। और यहाँ ये मत सोचिएगा फ्रेंड्स कि मैं अपना कोई गुणगान कर रही हूँ, क्योंकि मेरे संग जो होता है, मैं जो फील करती हूँ वो आपके साथ शेयर करती हूँ। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को पसंद आए, कुछ लोगों को ना भी पसंद आए, क्योंकि सभी लोग एक जैसे नहीं होते। बट मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं मोस्टली लोगों को सेटिस्फाई अपने कामों से, अपनी चीजों से कर सकूँ। तो यहाँ वही कोशिश जारी है। और रेड वाला तो बहुत ही सुंदर लग रहा है, ऑरेंज वाले पर उतना गोल्डन पेंट उठा नहीं, ग्रीन पे भी बहुत सुंदर लग रहा है, येलो पे भी हल्का लग रहा है। तो अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको किस कलर का ये बना करके इस तरीके से डेकोरेशन करनी है। तो ये सारे लंबे वाले सेल्स पर तो मैंने पेंट लगा लिया है और अब मैं आपको ये जो मैंने बाउल शेप में बनाया है ना, इस पर भी पेंट लगा करके दिखाऊंगी कि ये कैसा फाइनल लुक में रेडी होता है।
तो अभी इनको सूखने के लिए थोड़ा हमें रखना होगा हवा में, ताकि ये जो गोल्डन पेंट है ना वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और अब मैं ये जो बाउल वाला है ना इसके ऊपर टिप्स पर इसे लगाऊंगी और जो साइड में सलवटे हैं अगर आप वहां चाहें तो वहां भी लगा सकते हैं, बट इसकी टिप पे ही लगा दीजिए, ये अपने आप इतना सुंदर और उठा हुआ लगेगा। और मान लीजिए किसी केक पर आपने इसे रखा है, कोई कपल का topper बीच में लगा दें या कोई चॉकलेट से इसे भर दें, तो केक पर ना एकदम फैंसी और डिजाइनर लुक आ जाएगी। और इन्हें आप खा भी सकते हैं, ये राइस पेपर के एडिबल होते हैं, पर जनरली लोग ये कड़क हो जाते हैं तो नहीं प्रेफर करते, इसलिए डेकोरेशन में ये यूज होता है। तो इनको बना करके तो फ्रेंड्स वाकई में मुझे मजा आ गया। अगर आप होम बेकर हैं या केक्स वगैरह बनाते हैं तो इस तरीके के सेल्स को एक बार जरूर बनाकर ट्राई कीजिएगा और अपनी इमेजिनेशन से, अपनी क्रिएटिविटी से हो सकता है आप मुझसे भी अच्छा इसे डेकोरेट कर सके, जरूर कीजिएगा। और आप चाहें तो उनकी पिक्चर्स मेरे नंबर पर मेरे साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो ये लीजिए मेरे सारे राइस पेपर के थ्री डी सेल्स या कहीं सस्ते में थ्री डी राइस पेपर के सेल्स बन करके रेडी हैं। तो ट्राई तो जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। और ये video, ये मेथड मेरा अगर पसंद आया हो, मेरी दी गई टिप्स आपको यूजफुल लगी हो तो video को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इन सभी को यूज करके मैं जल्दी आपके साथ डिजाइनर केक्स की डेकोरेशन भी शेयर करने वाली हूँ, तो उन्हें भी जरूर देखिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, Taramadhu डायरीज को भी विजिट कीजिए प्लीज, वहां पर भी अपना प्यार सपोर्ट दे करके जल्द से उसे टेन के करवाइए। और हाँ फ्रेंड्स, इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो कर लीजिएगा। अब आप कहेंगे चीज हमें एक सिखाती हो और काम इतने सारे करवाती हो, तो प्लीज इतनी रिक्वेस्ट तो आप मेरी मान ही सकते हैं। तो चलिए कल मिलते हैं फिर से कुछ नया सीखने के लिए। बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, ऑनलाइन baking क्लासेस ज्वाइन करनी है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज कीजिएगा। Bye bye, take care.